मणिपुर में एक गांव में सर्च ऑपरेशन के दौरान भारतीय सेना को महिलाओं की भीड़ ने घेर लिया। इसके बाद सेना को अपना तलाशी अभियान रोकना पड़ा। स्थानीय नेताओं और महिलाओं की भीड़ के विरोध को देखते हुए सेना को उन 12 अलगाववादियों को भी छोड़ना पड़ा जिन्हें सर्च ऑपरेशन के दौरान पकड़ा गया था। भारतीय सेना की spear corps के मुताबिक 24 जून की सुबह खुफिया इनपुट के आधार पर इम्फाल ईस्ट के इथम गांव में सर्च ऑपरेशन चलाया गया था। इस ऑपरेशन के दौरान kykl यानी kanglei yawol kanna lup के 12 अलगाववादियों को पकड़ा गया था। इन लोगों के पास से हथियार, गोला बारूद और जंग में इस्तेमाल होने वाली कई चीजें बरामद की गई थी। बता दें कि kykl Manipur में एक मैतेई अलगाववादी ग्रुप है। इसे 1994 में बनाया गया था। इस ग्रुप को भारत सरकार ने प्रतिबंधित आतंकवादी संगठन के तौर पर लिस्ट किया है। इन 12 लोगों में मोइरांग थम तांबा उर्फ उत्तम की पहचान भी की गई थी। spear corps के मुताबिक ये वही शख्स है जो साल 2015 में डोगरा की 6वीं बटालियन पर हमले का मास्टरमाइंड था। सेना के मुताबिक इलाके में ऑपरेशन चल ही रहा था और तभी 1200 से 1500 महिलाओं की भीड़ ने उन्हें घेर लिया। इस वजह से सेना को अपना ऑपरेशन रोकना पड़ा। बार बार अपील करने पर भी भीड़ नहीं मानी। सेना ने इस दौरान का एक वीडियो फुटेज भी Twitter पर डाला है। स्थिति की संवेदनशीलता और हालात बिगड़ने की आशंका देखते हुए अफसरों ने उन 12 अलगाववादियों को छोड़ने का फैसला किया। इसके बाद सेना ने उस इलाके को भी छोड़ दिया। भारतीय सेना ने मणिपुर के लोगों से अपील की है कि वो कानून व्यवस्था बनाए रखने और शांति स्थापित करने में मदद करें। इसी के साथ इस खबर में इतना ही। इस खबर पर क्या है आपकी राय, हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। आपके लिए खबर लिखी थी हमारी साथी सुरभि ने। मैंने हारिका यादव। देखते रहिए The Lallantop। शुक्रिया।